नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि बैंडी सिरप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, बैंडी सिरप को कैसे लेना चाहिए, और बैंडी सिरप की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि बैंडी सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में बैंडी सिरप को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है, बैंडी सिरप का उप्योग पेट में कीडों को मारने के लिए किया जाता है, पेट में कीडों की समस्य सबसे अधिक बच्चों में होती हैं बच्चों के पेट में कीड़े होना एक सामान्य बाद है लेकिन पेट में कीड़े बड़ों को भी या किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकते हैं पेट के कीड़े भोजन से विटामिन्स मिनरल्स और एनरजी सोख लेते हैं और पेट में कीड़े होने पर हो सकते हैं इसके अलावा शरीर में ठकान रहना लगातार कब्स की समस्या रहना खाना खाने के तुरंत बाद मल के लिए जाना पेट में गैस बनना और दस्त होना आधी लक्षन भी पेट में कीड़े होने पर हो सकते हैं बच्चों के पेट में कीड़े होने पर बच्चों की ग्रोथ धीनी या कम हो सकती है। पेट में कीडों की जाच करने के लिए आपका डॉक्टर स्टूल टेस्ट करवा सकता है। स्टूल टेस्ट की मदद से आपका डॉक्टर यहां आसानी से पता लगा सकता है कि आपको पेट में कीडो की समस्या है या नहीं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम जानेंगे कि बैंडी सिरप कैसे काम करती है। पेट के कीडे जीवित रहने के लिए भोजन से ग्लूकोज सोखते रहते हैं। कुछ पसेंट व्यक्तियों में बैंडी सिरप की वज़ह से कुछ सामान्य साइड एफेक्स हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्द, सिर्दर्द, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और अस्थाई तौर पर हैर लोस हो सकता है। इसके अलावा बैंडी सिरप अस्थाई तौर पर वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स के लेवल को कम कर सकती है। अगर बैंडी सिरप को लेने के बाद बुखार, खांसी, गले में खराश, कमर में दर्द या पेशाप करते समय दर्द होता है। तो तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि बैंडी सिरप को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। पेट में कीडो को साफ करने के लिए 10 मिलिलीटर बैंडी सिरप को केवल एक ही बार और रात को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। दो वर्ष के कम उम्र के बच्चों को बैंडी सिरप को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि बैंडी सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और शरीर में खून की कमी ज्यादा गंभीर होने पर बैंडी सिरप को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना बैंडी सिरप को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका बैंडी सिरफ से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते।